गुलाब जामन किसे पसंद नहीं पर इसे बनाते समय टाइम बहुत लग जाता है तो आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए एक ऐसा प्रीमिक्स जिसे आप पहले से भी बना के रख सकते हैं और जब भी आपको गुलाब जामन बनाने हो बस फटा-फट से इस प्रीमिक्स को उठाइए और गुलाब जामन बना के त्यार कर लिजे तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आदा कप मिल्ट पौडर आदा कप डालेंगे मैदा अब इसमें डाली में एक चोथाई चमज बेकिंग पौडर एक चमज डालेंगे देसी गी अगर आपको ज्यादा क्वांटिटी में प्रीमिक्स चाहिए तो आप इसी मेजरिंग को ही बढ़ा सकते हैं चार से पांच इलाइची को दरदरा पीस के मैंने इसमें डाल दिया है अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स आप मेरा इसी वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जरू बताइएगा ताकि मैं आपका थैंक्स कर सकूँ पिछला थैंक्स जाता है वैंकोवर केनेडा से हर बजन बशाल जी को मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवार तो देखें इस तरह से अच्छे से इसमें देशी की जब मिक्स हो जाए इस प्रिमिक्स को आप 6-8 मेने तक अराम से एयर टाइट कंटीनर में रख सकते हैं और जब भी आपको गुलाब जमन बनाने हो बस प्रिमिक्स निकालिए दूद मिक्स करिए और ग असलते हुए हमें इसका डो बनाना है बहुत ज़्यादा सकत डो नहीं होना चाहिए देखें इस तरह का थोड़ा गीला ही डो क्योंकि थोड़ी देर रखने के बाद यह थोड़ा ड्राय भी होता है आदा कप दूद लिया था मैंने इसमें से आदा दूद बच गया है तो इसे ढख के रखेंगे लगबग 10 मिनट के लिए तो चलिए जब तक चाष्णी बना लेते हैं चाष्णी के लिए मैंने यहां पर एक बरतन लिया है इसमें डालेंगे 1.5 कप चीनी दो कप डालेंगे इसमें पानी चाष्णी के लिए ऐसे चोड़े मुह वाला ही बरतन लें तो यहां पर देखिए चाष्णी में उबाल आ गया है इससे जदा गाड़ी चाष्णी हम नहीं करेंगे वन्ना गुलाब जामुन चाष्णी को सोक नहीं कर पाते हैं तो गैस बन करके इसे हम ढख के रख देते हैं यहां पर आटा भी अच्छे से सेट हो गया है यह देखि कि बॉल में कोई भी क्रैक नहीं आना चाहिए देखिए इस तरह के हम सारे बना के त्यार कर लेंगे अब यहां पर मैंने गैस पर तेल को गरम करने रख दिया है हमें जादत गरम तेल नहीं चाहिए तो चेक करते हैं कितना तेज गरम हुआ है तेल यह देखिए हलके हलके ब एक साथ ना डाले क्योंकि यह आपस में चिपक सकते हैं तो थोड़ी देर के लिए इन्हें डालके ऐसे ही छोड़ दें यह हलके से उपर को तहर आएंगे उसके बाद चमस से तेल को इस तरह से चारतरफ से घुमाईए यह अपने आप भी उपर को आ जाएंगे और धीमी आज पर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करिए तो फ्रेंस देखे गुलाब जामन अच्छे से ब्राउन हो गया है अब इन्हें हम निकाल लेते हैं और गरम गरम ही चाश्णी में इसे हम डाल देंगे अगर आपको लगे कि चाश्णी ठंडी हो गई है तो उसे थोड़ गुलाब जामन फ्राइ करिए तो फ्रेंस देखे गुलाब जामन यहां पर बनके त्यार हो गये हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट बने हैं यह देखे किते सॉफ्ट बने हैं गुलाब जामन बिल्कुल पर्फेक्ट बने हैं और अंदर से भी देखे अच्छे स सिके हुए है, बहुती टेस्टी और बहुती छट पड बन गया गुलाब जाओन, तो चलिए अब इसे हम टेस्ट करते हैं, वाव। बहुती टेस्टी बने हैं, तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा यह विडियो पसंद आया, तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, अपने friends और family में से share करें मिलते हैं next video में till then thank you for watching and take care